Hello Friends, Teach Me Daily के YouTube चैनल में आपका स्वागत है This is Bhupendra Singh Mehra अगर आपने हमारे Teach Me Daily के YouTube चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कोई बात नहीं, इसे आप अभी सब्सक्राइब कर सकते हैं इस चैनल में हम competitive exam से related various methods, tricks या दूसरे problems आदी discuss करते रहते हैं जो कि किसी भी exam को clear करने में बहुत ही helpful हो सकते हैं तो आप इस चैनल को अभी यहाँ पर से या फिर यहाँ पर से ज़रूर subscribe कर लें दोस्तों, इस वीडियो में आज आप percentage निकालने की एक fast math trick सिखेंगे इस trick की मदद से आप किसी भी number का percentage कुछी seconds में अपने mind में आसानी से निकाल सकते हैं तो चलिए कुछ examples की मदद से इस trick को सेखते हैं जैसे first example है, इसमें हमें 80 का 25% निकालने की 80 का 25% कितना होगा तो इसके लिए हम क्या करते हैं सबसे पहले हम इसका 100% निकालते हैं तो किसी भी number का 100% क्या होता है, वो ही number होता है जैसे 80 है, 80 का 100% क्या होगा, 80 ही होगा equals to 80 हमें इसका क्या निकालने 25% निकालने तो अब हमें 100% पता लग जिया है, इसका 80 है तो इसका अब हम क्या करेंगे 50% निकालने मतलब 40 होगा तो हमें आंसर में क्या निकालना है 25% निकालना है तो 25% में 50 का भी आधा होगा तो 25% कितना होगा इसका इसका आधा 40 का आधा That is 20 तो 80 का 25% कितना होगा 20 तो यही क्या इसका आंसर है चलिए next question करते हैं इसमें हमें 200 का 15% निकालना है तो इससे हम कैसे निकालना है सबसे पहले हम क्या करते हैं इसका 100% इस लेते हैं तो 200 का 100% होगा 200 ही होगा हमें इसमें 15% निकालना है तो 15 कैसे बनेगा हम इसका क्या कर सकते हैं एक बाद 10% निकाल सकते हैं फिर उसका half means 5% निकालके दोनों को add तरके इसका answer हम निकाल सकते हैं तो हम क्या करेंगे फ़हले 10% निकालेंगे इसका तो 200 का 10% कितना होगा आपके क्या क्यारना है 200 लिखने यहां पर और एक यहां पर decimal लगा देना है तो 200 का 10% कितना होगा means 20 होगा जो एक digit होगे अगर हमें किसी number का 10% निकालना है तो उसका हम क्या करेंगे एक digit पहले decimal लगा लेंगे अब हमें क्या निकालना है इसका 5% निकालना है तो 5 % इसका half होगा, तो 20 का half होगा 10, तो हमें 15 % निकालना था, तो 10 प्लस 5 कितना होता है, 15 होता है, तो 20 प्लस 30 कितना हो जाएगा, 20 प्लस 10 कितना हो जाएगा, 30, तो यही क्या अबस का answer होगा, तो 200 का 15% कितना होता है 30 तो जैसे जैसे हम इस trick की practice करेंगे वैसे वैसे क्या होगा हमारा हम अपने आप अपने mind में इसको calculate कर सकते हैं तो चलिए next example करते हैं इसमें हमें 9% of 420 420 का 9% निकालना है तो 420 का 100% तो 420 होगा अब क्या करेंगे इसका एक बाद 10% निकालना है हमें निकालना है इसका 9% निकालना है तो 420 का 10% कितना होगा अभी बताया था मैंने 10% निकालने के लिए 420 ऐसे लिखना है और जो digits है या जो numbers है इनका एक पहले आपके को क्या करना है decimal लगा देना है 10% हो भी या 42 अब हमें क्या निकालना है 1% निकालना है तो 1% निकालने के लिए आप क्या करेंगे जैसे 420 का निकालना है तो 420 ऐसे लिखेंगे 1% के लिए आप 2 digits पहले एक decimal लगा लेंगे तो अब हम क्या करेंगे हमारे पास 10% का आगया और 1% का आगया तो दूनों को सब्ट्रेक्ट करेंगे 42-4.2 कितना होगा 37.8 तो 420 का 9% कितना होता है 37.8 और यही क्या इसका आंसर है चलिए एक last question करते हैं इसमें 70 का 51% निकालने है तो 70 का 100% कितना होगा 70 70 का 50% कितना होगा क्योंकि हमें 51 निकालना है तो हम क्या करेंगे एक बार 50 का निकालने फिर 1% निकालने और दोनों को add कर देंगे क्योंकि हमें 51 बनाना है इसमें तो इसका 50% कितना होगा 70 का आधा मतलब 35 अब हम क्या करेंगे इसका 1% निकालेंगे तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि किसी नंबर का अगर 10% निकालना है तो एक नंबर पहले क्या होगा डेसिमल लगेगा अगर 1% निकालना है तो दो डिजीट के पहले डेसिमल लगेगा तो यहां पे लगेगा इसमें क्योंकि 1% निकालना है तो अब क्या करेंगे 51 देखे 50 का भी निकल गया और 1 निकल गया अब इन दोने को एड कर देगे 35.7 प्लस 0.7 35.7 और यही कैस का आंसर है तो 70 का 51% कितना होगा 35.7 तो दोस्तो इस वीडियो में आज आपने % निकालने की Fast Math Prick से ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेर कीजिए और आपको यह वीडियो कैसा लगा आप उसे हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं ऐसे ही और वीडियो जहींदी में सीखने के लिए आप हमारा चैनल अभी जरूर सब्सक्राइब कर लें तो इस वीडियो में इतना ही थेंक्यो फर वाचिंग बाई